और जिस एग्जाम का हम सबको बेसब्री से इंतजार था वो उस एग्जाम की डेट्स फाइनली डिक्लेयर कर दी गई है। जी हाँ, HSSC जो कि है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो CET का एग्जाम है, जिसकी फुल फॉर्म है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट 2022। अगर इस एग्जाम के नोटिस के बारे में बात कर दी जाए तो CET का जो नोटिस है वो ग्रुप सी के पोस्ट के लिए OMR बेस्ड एग्जाम होने वाला है। CET का जो एग्जाम है वो 5 नवंबर सैटरडे और 6 नवंबर यानी कि संडे मॉर्निंग और इवनिंग की शिफ्ट में कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके अलावा अगर इस एग्जाम की डेट्स की और शिफ्ट्स की बात डिटेल में की जाए, 5 नवंबर 2022 यानी कि सैटरडे को मॉर्निंग में सुबह टेन ओ क्लॉक से लेकर 11:45 तक एग्जाम है और इवनिंग सेशन आपका रहेगा 3 से लेकर 4:45 एग्जाम, ठीक है। उसके अलावा 6 नवंबर की बात की जाए तो संडे को मॉर्निंग शिफ्ट आपकी रहेगी 10 से पौने बारह और इवनिंग शिफ्ट आपकी रहेगी 3 से पौने पाँच। अगर बात की जाए इस एग्जाम की ड्यूरेशन की तो ये एग्जाम की जो ड्यूरेशन है वो one hour forty five minutes की रहेगी, जो कि है 105 मिनट्स, और इसमें 5 मिनट्स आपके एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको फिफ्थ ऑप्शन फिल करने के लिए। उसके अलावा पैटर्न ऑफ एग्जाम की बात की जाए तो एमसीक्यू बेस्ड या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे और आपका जो रिटन एग्जाम है ये बेसिकली कंप्यूटर बेस्ड नहीं है, रिटन एग्जाम है, यानी कि पेन पेपर पे ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, पेन पेपर बेस्ड है और मीडियम इसका दोनों है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात की जाए तो it is informed that facial recognition on the basis of Aadhaar card will be done on the random basis of the identity. जी हाँ, आपको अपना आधार कार्ड जरूर लेकर जाना है और आपकी जो वेरिफिकेशन है वो आधार कार्ड से मैच करके की जाएगी, आपको वेरीफाई किया जाएगा, इसलिए अपना आधार कार्ड जरूर लेकर जाए अपने एग्जाम सेंटर पर। उसके अलावा अगर और डिटेल में बात की जाए तो एडमिट कार्ड कैंडिडेट्स अपने एडमिट कार्ड्स, इसके जो सेंटर की डिटेल्स हैं, डेट एंड टाइम, आपकी कौन सी शिफ्ट में एग्जाम आया है, वो आप इस साइट पर जाकर आपको डिस्क्रिप्शन में ये साइट मिल जाएगी, आप उस लिंक पर विजिट कीजिए और फिर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। उसके अलावा ये आपको मैं बात बता दूं कि इस एग्जाम का जो पोस्ट है वो केवल ग्रुप सी के लिए निकली है, ग्रुप डी के लिए अभी नहीं निकली है, इसलिए जिन जिन बच्चों ने एग्जाम भर रखा है जल्दी से अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिए और अपनी तैयारी पर और चार चांद लगाइए Dhurina के संग। Thank you and happy learning.